हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? गुड इवनिंग सबको मेरी तरफ से नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। कोई भाई ऐसी वीडियो नहीं है जो चमत्कार कर देगी या कुछ कर देगी, बस कुछ बातें हैं जो सीखी वो आपको सिखाना चाहता हूँ। और अगर आप वीडियो पूरी नहीं देख सकते हैं प्लीज़ यहीं पे छोड़ दीजिए। नहीं भाई प्लीज़ छोड़ दो, प्लीज़ जाओ जाओ, राइट। और इस वीडियो को ना लाइक करें ना शेयर करें, कुछ भी ना करें, सिर्फ आप इस वीडियो को डाउनलोड करके रख लें और बार बार सुनें। अगर आप ये पाँच छः चीज़ें अपनी लाइफ में ऐड ऑन करते हैं जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, तो आपकी लाइफ ज़रूर सुधरेगी, थोड़ी सी ज़रूर सुधरेगी। मैं नहीं बोलता कि कुछ चमत्कार हो जाएगा, लेकिन कुछ तो ज़रूर आप लोग आगे बढ़ेंगे। ये कुछ चीज़ें हैं जो 2020 में मैंने सीखी, और ऐसा नहीं कि भाई मैं बहुत बड़ा ज्ञानी हूँ या मैं शुरू से ये सारी चीज़ें करता था। मैंने सीखी, जैसे मैं बोल रहा हूँ मैंने सीखी, तो मैं चाहता हूँ कि आप भी इन्हें सीखें और अप्लाई करें। सबसे पहली चीज़ जो मैं as a teacher, as a mentor आप लोगों को बताना चाहता हूँ, बोलना चाहता हूँ, वो ये है कि भाई क्रैब मेंटालिटी, वो जो क्रैब्स वाली सोच है ना, उसे छोड़ दो। अभी क्रैब वाली सोच क्या होती है कि भाई एक बाल्टी में क्रैब्स को डाल के छोड़ दो तो क्या होगा कि भाई वो क्रैब अगर अकेला होता तो शायद वो ऊपर चढ़ जाता, लेकिन वो क्रैब बहुत सारे क्रैब्स के साथ है जो ऊपर चढ़ रहा होता है, तो भाई बाकी क्रैब्स को पकड़ के नीचे ले आते हैं। मत करो ये, कोई आगे बढ़ रहा है बढ़ने दो, वी ऑल कैन विन. मैंने ट्वीट भी किया था इस मुद्दे पे कि भाई ज़रूरी नहीं है कि कोई हारे और कोई जीते, we all can win, right. सबका साथ सबका विकास। तो ऐसा ही कुछ सोचो, अगर कोई पैसे कमा रहा है, कोई आगे बढ़ रहा है, कोई नाम कमा रहा है, कोई शोहरत कमा रहा है, तो आपको खुश होना चाहिए उसके लिए। हम यार अपने ही दोस्तों के लिए, अपने ही जानकारों के लिए, अपने ही अपने उन लोगों के लिए जिनको हम लोग बचपन से देखते हैं, हम उनके लिए खुश क्यों नहीं होते हैं? हमें खुश होना चाहिए, बिल्कुल खुश होना चाहिए। और ये कोई सत्संग की बात नहीं चल रही है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। कोई बंदा अगर बिजनेस करता है, कोई बंदा अगर अपना कोई प्रोडक्ट बनाता है, तो उस, उसने अपनी जान लगा दी होती है उसके अंदर यार, और हम उसको नीचे खींचने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। कस्में खाइए कि भाई 2021 में मैं अपनी क्रैब मेंटालिटी को छोड़ूंगा। और ऐसा हो नहीं सकता कि सर कि हमारे अंदर क्रैब मेंटालिटी ना हो। हमें सबको धीरे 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 वो छोड़नी पड़ेगी, धीरे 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 वो छोड़नी ही पड़ेगी। कोई कितने पैसे कमाता है, क्या करता है, क्या नहीं करता है, it's none of your business. अगर वो कुछ कर रहा है तो आपको उससे इंस्पायर होना चाहिए, आपको उससे अप्रिशिएट अप्रिशिएट करना चाहिए, और आपको देखना चाहिए कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, आप और इनोवेट कैसे कर सकते हैं चीज़ों को, राइट। सो क्रैब मेंटालिटी आपने बिल्कुल छोड़ देनी है। सेकंड पॉइंट जो मैंने देखा वो 2020 ने हमें ये सिखाया कि भाई हमें अपने मेंटोर्स बहुत सोच समझ के चूज़ करने चाहिए, बहुत सोच समझ के। हर मेंटोर का अपना तरीका है, अपना स्टाइल है, अपनी थॉट प्रोसेस है। अब आपके मेंटोर्स जो आप चूज़ करते हैं डेफिनेटली आपको बहुत सोच समझ के चूज़ करने चाहिए, क्योंकि उनका इम्पैक्ट आपके ऊपर पूरी लाइफ रहने वाला है, पूरी लाइफ, पूरी लाइफ। जैसे मेरे ऊपर मैं बोलूँगा कृपा है भाई हमारे गुरुओं की, जो बातें हमने सीखी वो मेरे साथ आज भी हैं, मैं आज भी उनकी बातें याद रखता हूँ। कभी भटक जाता हूँ तो आज भी अपने मेंटोर्स को फ़ोन करता हूँ, उनसे बात करता हूँ। कहीं थक जाता हूँ, कहीं पे कुछ गलत हो जाता है तो उनसे फ़ोन करके बात करता हूँ। I am I am I am really blessed कि मुझे ऐसे मेंटोर्स मिले, and I am really blessed कि मेरी जो मैंने उनको चूज़ किया वो सही मेंटोर्स को मैंने चूज़ किया।
आज आज आप अगर मुझे देखते हैं कि मैं, अगर आप मानते हैं कि मैं कुछ भी जीवन में अचीव कर पाया हूँ, कुछ भी कर पाया हूँ, तो उसमें सबसे बड़ा रोल मेरे मेंटोर्स का रहा है। चाहे वो मेरे टीचर्स रहे हैं या वो मेरे इन्वेस्टिंग मेंटोर्स रहे हैं, इन लोगों ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है और thank God मुझे सही मेंटोर्स मिले। तो ये मेंटोर्स, अपने मेंटोर्स सही चूज़ करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी पे ऐसा इम्पैक्ट छोड़ने वाले हैं कि वो आपके ऊपर पूरी ज़िंदगी भर रहेगा। सो अपने मेंटोर्स बहुत सोच समझ के चूज़ करें, बहुत सोच समझ के। और ज़रूरी नहीं है कि कोई बहुत फेमस बंदा ही आपका मेंटोर हो, सकता है आपके क्लास ट्वेल्थ का कोई टीचर हो सर, जिसे पूरी दुनिया में सिर्फ कुछ चुनिंदा लोग जानते हो, लेकिन वो व्यक्ति आपको बहुत सही गाइडेंस दे सकता हो, राइट। सो ऐसा नहीं है कि आपने किसी बहुत फेमस व्यक्ति को ही अपना मेंटोर बनाना है, और ये भी नहीं है कि मेंटोर को आपने ब्लाइंडली फॉलो करना है। आप सर, मैं तो सिंपल सी बात है, मेरे मेंटोर्स के अंदर कुछ गलत चीज़ थी या कुछ गलत चीज़ है तो मैंने भाई वो चीज़ नहीं अपनाई, और जो अच्छी चीज़ें थी वो सारी एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करी, राइट। जो गलत चीज़ मुझे लगती थी कि नहीं यार, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल ऐसा है नहीं, कोई मेरा मेंटोर जो है भाई स्मोकिंग करता तो मैंने वो नहीं अपनाया क्योंकि मुझे पता है it is not good for me, right. So अपने मेंटोर्स आपने बहुत बहुत सोच समझ के चूज़ करने हैं। जिसको आप मेंटोर बनाएं फिर उसके साथ स्टिक करें। पता है, मैं एक टीचर हैं, मैं पता नहीं उनका नाम लूँ या ना लूँ, मेरे मेंटोर हैं वो, मैं नाम इसलिए ले रहा क्योंकि आप लोग फिर इसको लेके अलग चले जाते हो। भाई वो जहाँ जो करते थे ना, मैं वहाँ पहुँच जाता था, जहाँ पे जो करते थे, कोई भी उनका सेमिनार वेबिनार, मुझे लगता था कि मुझे उनकी हर बात में एक नई बात नज़र आती है और उस बात को आके मैं लिखता था और उस बात को मैंने आज तक संभाल के रखा अपने पास, वो सारी डायरी मैंने कि मैंने क्या क्या सीखा, राइट। एक बार मेंटोर चूज़ करने के बाद आपको शिद्दत से उनको जो है फॉलो करना होता है, आपको शिद्दत से जो है उनकी बातों को मानना होता है, शिद्दत से उनकी बातों को अप्लाई करना होता है, राइट। तीसरी बात जो मुझे लगी 2020 में से हमें सीखनी चाहिए या 2021 में हमें फॉलो करनी चाहिए, वो ये है, सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत सोच समझ के करें, बहुत सोच समझ के। ये डबल एज्ड वेपन बन चुका है सोशल मीडिया, और जनरली हम उसी एज पे बैठते हैं जिससे हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। सोशल मीडिया लोगों की ज़िंदगी बना भी रहा है और लोगों की ज़िंदगी डिस्ट्रॉय भी कर रहा है। आपको डिस्ट्रॉय कैसे कैसे कर रहा है? फालतू की जो स्क्रॉलिंग हो रही है, फालतू की जो वीडियोस आप लोग वॉच कर रहे हैं, फालतू की जो आप, चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं। देखिए अगेन आप इस बात को समझिए, लोग बाग गेम खेल रहे हैं भाई, वो प्रोफेशनल गेमिंग है, उनके लिए वो प्रोफेशन है, बहुत बढ़िया। आप वो गेम देख रहे हो बैठ के, 3 घंटे आपने गेम देखते हुए निकाल दिए, इसमें क्या हुआ? सो आई अप्रिशिएट कि भाई गेमिंग कम्युनिटी इंडिया में डेवलप हो रही है, गुड फॉर देम जो प्रोफेशनल गेमर्स बनना चाहते हैं, गुड फॉर देम जो उसे एज अ प्रोफेशन चूज कर रहे हैं, but not good for you अगर आप 4 घंटे बैठ के सिर्फ वो गेम देख रहे हो किसी और की गेम खेलते हुए। अपनी गेम कब खेलोगे? Not that game, that game, right. So social media, Twitter hatred से भरा हुआ प्लेटफॉर्म है, हेट्रेड से भरा हुआ।
कोई भी उस पर फेक प्रोफाइल बना के कुछ भी बोल सकता है, कोई कोई भी ट्रेंड जो है वहाँ पे चल रहा होता है, कुछ भी चल रहा होता है, चाहे और ऐसा नहीं है कि भाई किसी गलत चीज़ के अगेंस्ट, मतलब विराट कोहली के अगेंस्ट, एम एस धोनी के अगेंस्ट, एम एस धोनी की छोटी सी बच्ची के अगेंस्ट, मैं गौरव तनेजा जी हमारे फ्लाइंग बीस्ट, मैंने देखा कि भाई आप देख रहे हैं उनकी छोटी सी बेटी, उसके अगेंस्ट लोगों ने क्या क्या, मतलब कोई एक ही था मेरे ख्याल से, किस किस तरह की बातें करता था वो। सो, हमें ये देखना है कि सर हमें सोशल मीडिया का बहुत सोच समझ के इस्तेमाल करना है। Always remember, social media is free because you are the product, you are the product. Social media का प्रोडक्ट आप हैं, वो आपको बेच रहे हैं, आपके समय को बेच रहे हैं, आपकी अटेंशन को बेच रहे हैं, आपके फोकस को बेच रहे हैं। और अगर आप ये नहीं समझेंगे तो बहुत नुकसान होने वाला है। ये आपका एक एक सेकंड सोशल मीडिया पर जो आप बताते हैं वो आपके दिमाग में इम्पैक्ट डालता है सर। TWITTER पे सिलेक्टेड लोगों को फॉलो करो, यूट्यूब पे बहुत सिलेक्टेड चैनल को सब्सक्राइब करो। यूट्यूब फालतू की रिकमेंडेशन देता है, राइट क्लिक करके भाई साहब नॉट इंटरेस्टेड दबा दो। TWITTER पे आपको कोई हेटरेड भरा ट्रेंड दिख रहा है, सीधा सीधा क्लिक करो, not interested, not for me दबा दो, दिखेगा ही नहीं ना, गंदगी देखनी ही नहीं है, बात खत्म हो गई। और उसमें इन्वॉल्व तो बिल्कुल भी नहीं होना है। ओके, सो ये आपने टेलीग्राम एक ऐसी ऐप है, TWITTER एक ऐसी ऐप है जिससे मुझे लगता है कि भाई सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है, सबसे ज़्यादा हेटफुल इम्पैक्ट हो रहा है। तो आपने उसको सोशल मीडिया के यूसेज से हम बच ही नहीं सकते। अगर मैं बोल दूँ सोशल मीडिया यूज़ मत करो तो सर वो मैं गलत बोल रहा हूँ, हम ये नहीं कर सकते। हमें उसके रिस्क को अप्रोप्रिएट लेवल्स तक रिड्यूस करना है, it can not be eliminated. So आप ये पूरी कोशिश कीजिए कि जिस पे भी, जिसको भी आप सोशल मीडिया पे फॉलो कर रहे हैं, सोच समझ के फॉलो कीजिए। आप मुझे अनफॉलो कर दो यार, कर दो मुझे अनफॉलो अगर मैं आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड नहीं करता, लेकिन आप हर उस व्यक्ति को अनफॉलो करो जो आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड नहीं करता। बिल्कुल अनफॉलो कर दो, कुछ नहीं मिलना आपको। वो क्या कपड़े पहन रहा है, क्या जूते पहन रहा है, अरे भाई उसको वो जूते पहनने के पैसे मिले हैं, उसको वो कपड़े पहनने के पैसे मिले हैं, उसको वो क्रीम लगाने के, उसको ऐसे बाल बनाने के पैसे मिल रहे हैं। ये इन्फ्लुएंसर्स का जो वर्ल्ड हो गया है ना, ये बहुत खतरनाक हो गया है। कोई कोई कुछ भी, कोई बोल रहा है जी ये पेट्रोल में ट्रेडिंग कर लो, फ्यूल में ट्रेडिंग कर लो, गोल्ड में ट्रेडिंग कर लो, कोई बोल रहा है साहब आपका ये वाली क्रीम लगा लो। My point is choose wisely, choose wisely, right. और ये इन्फ्लुएंसर से भी मैं बोलता हूँ हाथ जोड़ के, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आप कोई भी चीज़ प्रमोट कर रहे हैं सर, बहुत अच्छी बात है ना, आप प्रमोट करें, आप आगे बढ़ें। मैं तो कह रहा हूँ ना, हम तो सब जीत सकते हैं, लेकिन वो चीज़ प्रमोट करें जो आप, आप यूज़ करते हैं खुद से। अगर मैं भाई, मैं खुल के बोलता हूँ, मैं अगर कैसियो का कैलकुलेटर प्रमोट कर रहा हूँ, भाई मैंने तो कैसियो कैलकुलेटर यूज़ कर, ये पड़ा सामने बिल्कुल, मेरे ऑफिस में चार हैं, राइट। अगर मैंने अपस्टॉक को प्रमोट किया है तो भाई मेरे उसमें करोड़ों रुपए लगे हुए हैं भाई, मैं खुद उसके थ्रू इन्वेस्ट करता हूँ, राइट। सो रिस्पॉन्सिबल प्रमोशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसी के साथ साथ जो ऑडियंस है उनके लिए रिस्पॉन्सिबल फॉलोइंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है, राइट। सो कोशिश करें कि आप जिसको भी फॉलो कर रहे हैं अंधाधुंध फॉलो ना करें सोशल मीडिया पे। सोशल मीडिया पे हेट्रेड वाले जो ट्रेंड्स होते हैं उनमें पार्टिसिपेट ना करें। कोई नहीं जीत सकता, इंटरनेट की फाइट कोई जीत ही नहीं पाया। आप एक फेक प्रोफाइल से कितना लड़ लोगे? वो आपको कुछ भी बोल सकता है, आप उसे कुछ नहीं बोल सकते हो क्योंकि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता ना, ही इज नॉन एग्जिस्टेंस। ऐसे प्रोफाइल का सिर्फ एक ही इलाज है, B L O C K, done. अच्छा जी, तो सोशल मीडिया का सही यूज़ करने के बाद सर एक चीज़ और मैं आपको बोलना चाहूँगा, चौथी चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगती है मुझे, और ये बात यार मैं कह कह के थक गया, I think मेरी ज़िंदगी का मैसेज यही है, मेरी ज़िंदगी का, पूरी ज़िंदगी का मेरा मैसेज यही है कि अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट करना सीखो। जो मैं डायलॉग बोलता हूँ ना, सीखना बंद तो जीतना बंद, वो फॉलो करो ना भाई। मैंने वो अपनी लाइफ में फॉलो किया है। प्लीज़ अपने ऊपर इन्वेस्ट करें, जहाँ से जो सीखने को मिलता है उसे सीखें। आप जिस लाइन में जा रहे हैं उस लाइन की आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए। आपको पता है मैं सैटरडे संडे में से कोई भी एक दिन चूज़ करता हूँ और उसमें कम से कम तीन चार घंटे सिर्फ रिसर्च पे लगाता हूँ। किस बात की रिसर्च पे पता है? टीचिंग टेक्नोलॉजीज़ की रिसर्च पे, कि टीचिंग टेक्नोलॉजी में क्या हो रहा है, कौन सा कैमरा, कौन सा लैपटॉप, कौन सा आईपैड, कौन सी वायर, कैसे वायरलेसली पढ़ा सकते हैं, कैसे हम लोग एडू नाइन्टी वन पे कितने कम कॉस्ट में हम लोगों ने लाइव क्लासेस लॉन्च कर दी। जबकि लोग बाग भाई बोलते हैं लाइव क्लासेस की कॉस्ट ये है, सर्वर की कॉस्ट है, हमने इतना उसको मिनिमाइज कर दिया, इतना मिनिमाइज कर दिया और आप तक उसके बेनिफिट्स पहुंच रहे हैं। What I am trying to tell you भाई, सीखते रहें, सीखते रहें, इन्वेस्ट करते रहें अपने ऊपर। वो दो तीन घंटे में अपने ऊपर इन्वेस्ट कर, मुझे उसके लिए टीचिंग टेक्नोलॉजीज के मैंने कोर्सेज कर डाले। स्टॉक मार्केट आज से तीन साल पहले मुझे स्टॉक मार्केट का कुछ नहीं पता था, मेरे खुद का पोर्टफोलियो की हालत खराब थी भाई, इट वाज हेल। तीन साल लगे सर, जितने जो कुछ चीज़ें सीख सकता था, कहीं बैंगलोर जाके वर्कशॉप करनी है, कहीं भाई आपको ऑनलाइन कोई वर्कशॉप हो रही है सर यूएस में, लाइव वर्कशॉप तीन दिन की बैठ के लाइव वर्कशॉप मैंने करी है यूएस की, राइट, एक बहुत बड़े इन्वेस्टर है उनकी वर्कशॉप अटेंड करी है। कोई किताब पढ़नी है, और आज देखिए साहब, आज भगवान की दुआ से बढ़िया पोर्टफोलियो बना हुआ है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, एक, एक थॉट प्रोसेस बन गया, आप लोगों को भी सिखा पा रहा हूँ, आप लोगों से भी बातचीत कर पा रहा हूँ। तो ये चीज़ आपने पकड़नी है भाई कि आपने हिचकिचाना नहीं। और यहाँ पे वो क्रैब मेंटेलिटी वाला पॉइंट भी हो जाता है। सी I know कि भाई मार्केट में शायद ऐसे लोग होंगे जो आपके साथ छल कपट करना चाहते हैं, और हमारे साथ भी हुआ है। कुछ कोर्सेज मैंने किए, मुझे पसंद नहीं आए सर, तो मुझे पता चल गया ना आगे से मैंने इस व्यक्ति का कोई कोर्स नहीं करना। It is as simple as that. इसका मतलब ये नहीं कि मैंने और जगह पर ट्राई करना बंद कर दिया। और अगर कोई व्यक्ति आपको वैल्यू देगा तो वो आपसे वैल्यू लेगा, वो आपको वैल्यू दे रहा है इन टर्म्स ऑफ नॉलेज, वो आपसे मनी ले रहा है। It's as simple as that, it's, it's trade, that's it. आप क्या दुकान पे जाके कोई सामान जब खरीदते हो उसे क्या बोलते हैं, अबे पैसे क्यों ले रहा है, फ्री में देना मुझे, इतने पैसे कमा के क्या करेगा।
Right. So please for God sake, अगर आप अपने ऊपर इन्वेस्ट नहीं कर रहे तो आप बहुत बुरा कर रहे हैं। आप किसी भी बड़े व्यक्ति से मिलेंगे जीवन में जो बहुत आगे गए हैं, वो आज तक अपने ऊपर इन्वेस्ट करते हैं, कोर्सेज करते हैं, बुक्स पढ़ते हैं, और वो ये नहीं सोचते कि यार ये, ये मुझे फ्री में मिल जाए। ये मेंटालिटी हम लोग कब छोड़ेंगे? क्या आप जब प्रोफेशनल बन जाएंगे आप फ्री में किसी का काम करेंगे? आप फ्री में किसी का ऑडिट करेंगे? फ्री में किसी की रिटर्न फाइल करेंगे? फ्री, फ्री में आप किसी को कंसल्टेशन देंगे? एक एक लाइन की आपकी वैल्यू होगी जब आप अपना ओपिनियन लिखने जाएंगे, क्योंकि आज आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करेंगे और उसके रिटर्न्स, सबसे ज़्यादा रिटर्न्स अगर आपको किसी चीज़ के मिल सकते हैं तो वो है जब आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करते हैं। प्लीज़ गाइज, आपको, आपको देखना है आप किस लाइन में हैं। आपको लिखने का शौक है, आप राइटिंग पे कोर्स कीजिए, ढूंढिए बेस्ट कोर्स कौन सा है राइटिंग का। आपको सर एक्टिंग का शौक है, आप एक्टिंग का कोर्स कीजिए, आप एक्टिंग के अंदर जाइए, डिटेल में जाइए, अपने उस टैलेंट को, अपने उस शौक को मारिए मत। आपको साहब लगता है मुझे ऑडिट में आर्टिकलशिप करनी है तो ऑडिट से रिलेटेड जो चीज़ें वो सीखिए। आपको लगता है मुझे जीएसटी में आर्टिकलशिप करनी है तो कुछ एक्स्ट्रा करो ना। आपको लगता है मुझे जीएसटी में नाम बनाना है, कुछ एक्स्ट्रा करो ना यार। आप आफ्टर बिकमिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट, मैंने आईसीएस से कोर्सेज किए हैं, पोस्ट क्वालिफिकेशन कोर्सेज, पता नहीं कितने सारे मैंने वर्कशॉप्स और कितनी कोर्सेज मैंने अटेंड किए सर, जो जो मुझे इंटरेस्ट करती थी चीज़ें उसके ऊपर। और ये मत बोलना सर आपके पास पैसे थे, पैसे तो अब आए हैं यार। आज से पाँच साल पहले, चार साल पहले, आज से पाँच साल पहले, छः साल पहले कहाँ थे पैसे? आपको लगता है मैं ओवरनाइट स्टार बन गया? It took me ten years to become an overnight star, right? So please इस बात को समझे कि भाई अपने ऊपर इन्वेस्ट करना है आपने, अपने ऊपर आपने इन्वेस्ट करना ही करना है, आपने चीज़ें सीखनी है। आप जिस भी लाइन में जाना चाहते हैं खोद डालो उस चीज़ को। ओके बोलिए, राइट। Then sir इसके बाद, ऑल्दो सबसे पहले होना चाहिए था, एक चीज़ मैंने और देखी 2020 में, मैं बहुत अच्छे से सिखाया भैया फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ की इंपॉर्टेंस क्या है। तो अपनी फिजिकल हेल्थ पे ध्यान दीजिए, ज़्यादा नहीं 10 मिनट के लिए एक्सरसाइज कीजिए, 5 मिनट के लिए मेडिटेशन कीजिए। इससे ज़्यादा आप करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो कम से कम ये फॉर लाइफ रख लो कि भैया 10-15 मिनट रोज़ एक्सरसाइज करूंगा, 5 मिनट की रोज़ मेडिटेशन करूंगा। और मेडिटेशन पे सर्च मत करने बैठो, हाय मेडिटेशन कैसे होती है। मेडिटेशन होती है भैया आंख बंद करके बैठो, प्रेजेंट में सोचो, थॉट प्रोसेस अपना ऐसा बनाओ कि अवेयर हो जाओ कि आपके आसपास क्या चल रहा है। बस 5 मिनट आप ये करना शुरू करो, अपने आप धीरे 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 बढ़ जाएगी, राइट। मत सोचो भाई ये, ये चीज़ें इतनी काम आने वाली है ना आपके, आपकी फिजिकल हेल्थ और आपकी मेंटल हेल्थ, जितना कोई काम नहीं आने वाली है। I think ये जो दो पॉइंट्स हैं कि भाई एक तो आपने जो है इन्वेस्ट करना है कहाँ पे, एक तो आपने इन्वेस्ट करना है साहब कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, आपने अपने सबसे पहले आपने इन्वेस्ट करना है सर अपने ऊपर, और उसके बाद सर आपने अपनी हेल्थ में जो है बहुत ज़बरदस्त इन्वेस्टिंग करनी है, राइट। और आखिरी बात जो मैं बहुत लेट मैंने रियलाइज़ किया और मैं जलता हूँ आपसे उस चीज़ को लेके यार, कि आपकी एज कम है और मेरी एज ज़्यादा है, और आपकी एज में कम पैसा भी अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो आप उसे ज़बरदस्त कॉर्पस के अंदर जो है कन्वर्ट कर सकते हैं, ज़बरदस्त कॉर्पस के अंदर। इन्वेस्टिंग आज से शुरू होगी, याद रखिएगा। बेस्ट टाइम टू इन्वेस्ट कब था पता है आपको? जब आपके हाथ में पहली बार पैसा आया था, चाहे वो गिफ्ट के थ्रू आया था, चाहे आप अर्न करके लाए थे, जब आपके हाथ में पहली बार पैसा आया था वो था बेस्ट टाइम उसे इन्वेस्ट करने का।
और पता है सेकंड बेस्ट टाइम कब है? अब है, अब अब कर दो, कर दो शुरू भाई, कर दो। आज से दस साल बाद जब आप देखोगे ना, आपके वो दोस्त जिन्होंने एक रुपये भी इन्वेस्ट नहीं किया, और आप अगर सौ रुपये महीना, दो सौ रुपये महीना, पाँच सौ रुपये महीना भी इन्वेस्ट कर रहे हैं और उसे हर टाइम, हर बार, हर साल आप उसे दस दस परसेंट से बढ़ा रहे हैं और सैलरी लगने के बाद अपनी सैलरी का बीस तीस परसेंट इन्वेस्ट कर रहे हैं और उसे फिर हर बार, हर साल दस परसेंट से बढ़ा रहे हैं, करोड़ों के मालिक बनोगे। बहुत बड़ी बात, बहुत छोटे मैंने आपको बोल दी। आज से इन्वेस्ट करना है, जितना कर पाओ उतना करना है, और साथ साथ में इन्वेस्ट भी कैसे करना है, सोच समझ के इन्वेस्ट करना है। ऐसा नहीं कि भैया पान वाले के पास करो, अरे भैया बताओ कौन सा शेयर ले लूँ जल्दी से बता दो, ये सब करोगे फंस जाओगे। फिर तुम, तुम्हारी पढ़ाई लिखाई का, तुम्हारे मेरे साथ जुड़ने का फायदा क्या अगर आप भाई पनवाड़ी की टिप लेके जो है इन्वेस्ट कर रहे हो, सोच समझ के। और यहाँ पे फिर से क्रैब मेंटेलिटी वाली बात यहाँ पे भी आती है। अभी कुछ लोग होंगे, सर आप बच्चों को स्टॉक मार्केट में क्यों भेज रहे हो? शुक्र करो भेज रहा हूँ, ट्रेडिंग नहीं करने को बोल रहा हूँ, फ्यूचर ऑप्शंस नहीं करने को बोल रहा हूँ, सिंपल सी बात बोल रहा हूँ। आप एक अच्छा सा बिजनेस ढूंढो, रिसर्च करो, उसकी मैनेजमेंट के बारे में पढ़ो, उसके फंडामेंटल पढ़ो, सब कुछ जानो समझो, और भाई उसके अंदर थोड़े थोड़े पैसे डालना शुरू करो। कुछ नहीं आता तो बोल बोल के थक गया, इंडेक्स फंड में इन्वेस्टिंग करो। मैं बदकिस्मत था, मुझे ऐसा ऐसा बोलने वाला कोई नहीं था भाई, आलसी था कि खुद नहीं पता लगाया, बदकिस्मत था कि भाई कोई बोलने वाला नहीं था। तुम्हें बोल रहा हूं, सामने से बोल रहा हूं, index fund, index fund, index fund कह कह के थक गया भाई। तो प्लीज अपनी इन्वेस्टिंग शुरू कर दीजिए, ये सही मौका है बिल्कुल। ये मत सोचो मार्केट नीचे आएगी भी, मार्केट बहुत ऊपर है। एसआईपी करो ना इंडेक्स फंड में। मैंने जब इंडेक्स फंड में एसआईपी करनी शुरू कर दी, मार्केट टॉप पे थी सर, तब करता गया करता गया करता गया, मार्केट बॉटम पे भी आई, करता गया करता गया करता गया, मार्केट आज अप पे है। लाखों रुपए का प्रॉफिट है, डबल डिजिट से ज्यादा प्रॉफिट है सर। उसी एसआईपी की बात कर रहा हूं जो मैंने और उसके बाद इन्वेस्टमेंट करी, वो नहीं बता रहा मैं आपको। उसमें तो अलग ही लेवल का प्रॉफिट है जो हमने मार्च में इन्वेस्टिंग करी। जो रेगुलर मेरी एसआईपी चलती रही सर, उसमें भी डबल डिजिट का प्रॉफिट है सर, डबल डिजिट की ग्रोथ है। प्लीज मान जाओ इस बात को यार। तो ये बात कहना कि सर मैं तो अभी स्टूडेंट हूं, या ये बात कहना कि सर हम आप बच्चों को स्टॉक मार्केट की तरफ भेज रहे हो, अरे भेज रहा हूं भाई, क्योंकि this is the only way to create enormous wealth. And what is the right time to start creating wealth? This is the right time. और फिर वही ना कि अरे मैं क्या कर रहा हूँ, छोड़ो ना यार, अगर आपको मेरी बात समझ आती है, अगर आपको मेरी बात अच्छी लगती है तो प्लीज करो ना, राइट। तो यही बातें भाई जो दिल से मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ। क्रैब मेंटालिटी छोड़ो, सही मेंटोर्स चूज करो, सोशल मीडिया का सही यूज करो, अपने ऊपर ढंग से इन्वेस्ट करो, फिजिकल हेल्थ मेंटल हेल्थ का ध्यान रखो, इन्वेस्टिंग करना शुरू करो। सर वो पढ़ाई के बारे में आपने नहीं बताया, पढ़ाई तो करनी है, वो सबके साथ है भाई। वो पढ़ाई तो एक एक नेचुरल फ्लो है सर। जो भी आप कोर्स कर रहे हो उसे परस्यू करो, आप सीए कर रहे हो परस्यू करो, ACCA करो, ढंग से करो, सीएससीए में कोई भी कोर्स कर रहे हो करो ना यार।
इसमें क्या बताऊं मैं आपको, पढ़ना है पढ़ना है, बात खत्म हो गई सर। हज़ारों वीडियो डाली, पच्चीस सौ वीडियो डाल चुका हूँ कैसे पढ़ाई करनी है यार, सब्जेक्ट रिलेटेड वीडियोस। तो ये मेरा मैसेज है आपके लिए। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो भाई मेरी फ़ीस मुझे मिल गई इस वीडियो की, अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं। अगर आप यहाँ तक नहीं पहुँचे तो आपको कोई मैसेज ही क्या दूँ, क्योंकि आप देख ही नहीं रहे होंगे, है ना। चलिए जी, यही प्रार्थना है, दिल से बोली हुई सारी चीज़ें हैं। और मुझे एक्चुअली में मेरे मन में है कि भाई मैं आप लोगों के अंदर कुछ चेंज लेके आऊँ। और मुझे नहीं पता कि भाई मान लो इस वीडियो पे अगर पचास हज़ार व्यूज़ आए हैं या दस हज़ार व्यूज़ आए हैं, तो मुझे नहीं पता कि सर दस हज़ार लोग तो नहीं इसको अप्लाई करने वाले, अगर एक भी कर रहा है तो मेरे को शांति है भाई, मेरे को अंदर से पता है कि मुझे बात बोलनी थी। अगर मैं एक की भी मेंटालिटी, एक के भी थॉट प्रोसेस, एक के भी जीवन में कुछ वैल्यू एडिशन कर पाया, मेरा काम हो रहा है साहब। लाखों तक पहुंचे ना पहुंचे सर, जिसको मैं कहता हूँ जब स्टूडेंट रेडी होता है तो टीचर अपने आप आ जाता है, दैट्स इट. तो अगर कोई ढूंढ रहा होगा तो उसे ज़रूर ये वीडियो मिल जाएगी, वो देखेगा। और कोई प्लीज़ ये बातें अपने दिमाग से निकाल दो एटलीस्ट। मैं तो भाई बिल्कुल मतलब I am done, I am done with my life, I am done with my profession. भाई बहुत बढ़िया पैसे कमा लिए, बहुत बढ़िया ज़िंदगी जी ली है। अब बस यही लगता है कि यार आप लोगों को सर्व किया जाए, आप लोगों को चीज़ें दी जाएँ, आप लोगों को चीज़ें पहुँचाई जाएँ। And yes I charge for it. Why I charge for it? आप, आप तो पढ़े लिखे लोगों को भी बैठ के हिसाब लगाओ ना, जो मैं आपसे चार्ज करता हूँ उसमें जीएसटी कितना है, उसमें मेरे एक्सपेंसेस कितने हैं, उसमें इनकम टैक्स क्या रेट पे जाता होगा, एक बार हिसाब लगाओ ना बैठ के, आप तो पढ़े लिखे लोग हो। और फिर ये हिसाब को लगाने क्यों, क्यों फिर क्रैब मेंटालिटी पे जा रहे हो? ठीक है यार, पैसे कमा रहा हूँ भाई, मेहनत भी तो करता हूँ, दिन रात लगा भी तो रहता हूँ आप लोगों के साथ। और कोई भी व्यक्ति जो पैसे कमा रहा है मेहनत करके ही कमा रहा है ना, राइट। सो बस भाई दिल से बोली हुई सारी बातें नॉन स्टॉप, कोई स्क्रिप्ट नहीं है मेरे पास, कुछ नहीं है। छः पॉइंट्स लिखे थे, ये बताने हैं, बस वो बता दिए, इसके आगे पीछे कुछ नहीं सोचा था। और ये वो पॉइंट्स है जो मैंने 2020 में ऑब्जर्व किए कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं हमारे लिए, वो आपके साथ शेयर कर दिए। चलिए, thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद हो जीतना बंद। गॉड ब्लेस यू ऑल. खूब मेहनत करो, खूब आगे बढ़ो। भगवान से ये मत मांगो कि भगवान पास करा दे, भगवान से ये मत मांगो भगवान अमीर बना दे, भगवान से मांगो कि मेरे अंदर वो क्षमता ला कि मैं मेहनत कर पाऊँ, मैं अमीर बन पाऊँ, मैं पास हो पाऊँ, मैं हार्ड वर्क कर पाऊँ। बाय।